आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
दर्शकों, ब्रेक के बाद आप सभी का फिर से स्वागत है। यह है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ सोनल। तो आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। पहले सोच थी कि भारत नहीं बदल सकता,नई सोच है कि भारत पूरे विश्व को बदल सकता है, केरल में बोले पीएम मोदी। पीएम नरेंद्र मोदी इस समय दो दिवसीय केरल दौरे पर है। इस दौरे के पहले दिन सोमवार यानी 24 अप्रैल को उन्होंने कोची में पैदल चलते हुए रोड शो निकाला। इसके बाद कार में बैठकर भी प्रधानमंत्री वहां पहुंचे, जहां जनता का अभिवादन स्वीकार करते रहे। लगभग 2 किलोमीटर लंबे रोड शो के बाद प्रधानमंत्री युवम 2023 कार्यक्रम में पहुंचे, जहां यहां पीएम मोदी ने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा है कि पहले की सरकारों ने सभी सेक्टर में घोटाले किए हैं, वहीं भाजपा सरकार हर सेक्टर में युवाओं के लिए नए अवसर उत्पन्न कर रही है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने युवम 2023 में युवाओं और कोच्चि की जनता को संबोधित करते हुए यह भी कहा है कि उन्होंने हाल ही में केरल के एक 99 साल के युवा से मुलाकात की थी। वह युवा प्रसिद्ध गांधीवादी श्री वी पी अप्पुकट्टा पोडवाल है। राष्ट्रपति ने उन्हें पद्म पुरस्कार से नवाजा है। पीएम मोदी ने अपने संबोधन में महान वैज्ञानिक नंबी नारायणन और आद्य शंकराचार्य का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि विकृतियों के खिलाफ समाज को जागरूक करने की आवश्यकता हुई तो केरल से नारायण गुरु जैसे सुधारक आगे आए। पीएम मोदी जी ने यह भी कहा कि आज पूरी दुनिया कह रही है कि 21वीं सदी भारत की सदी है। भारत वह राष्ट्र है जिसके पास युवा शक्ति का भरपूर भंडार है। पहले यह सोच थी कि भारत नहीं बदलेगा, किंतु अब सोच ही बदल गई है। नई सोच यह है कि हमारा ये देश अब पूरे विश्व को बदल सकता है। आइए बढ़ते हैं अगली खबर के तरफ। क्या मीडिया ने करवाया अशोक गहलोत और सचिन पायलट का झगड़ा? राजस्थान के पूर्व डिप्टी सीएम और कांग्रेस नेता सचिन पायलट के साथ चल रही सियासी खींचतान के बीच सीएम अशोक गहलोत ने कहा है कि मीडिया को लोगों के बीच लड़ाई नहीं लगवा, लगवानी चाहिए। हालांकि इस दौरान सीएम गहलोत ने किसी का नाम नहीं लिया है। उन्होंने कहा कि मीडिया को अपना कर्तव्य पूरा करना चाहिए और यह जनहित में है। जयपुर में प्रेस वालों से बात करते हुए सीएम गहलोत ने कहा कि मीडिया को सच्चाई और तथ्यों पर टिके रहना चाहिए। मीडिया को हमें वापस में नहीं लड़ाना चाहिए।
उन्हें मीडिया कर्मियों को अपना कर्तव्य पूरा करना चाहिए और यह जनहित में है। मीडिया को सच्चाई के आधार पर सरकार को दोहराने में समर्थन करना चाहिए। सीएम गहलोत ने आगे कहा है कि मैं यह नहीं कहता कि झूठे आंकड़े पेश करो या हमारी झूठी तारीफ करो, मगर मैं चाहूंगा कि मीडिया सच्चाई के आधार पर चले। मीडिया केंद्र सरकार के दबाव में है, किंतु उन्हें जनता का हित देखना चाहिए। हालांकि इस दौरान सीएम गहलोत ने किसी का नाम नहीं लिया, मगर उनका यह बयान सचिन पायलट के साथ चल रहे विवाद के बीच आया। दिसंबर 2018 में राजस्थान में कांग्रेस की सरकार बनने के बाद से ही दोनों के बीच सीएम की कुर्सी को लेकर सियासी विवाद चल रहा है। इस बीच कई बार सीएम गहलोत पायलट को लेकर विवादित बयान दे चुके हैं। यहां तक कि गहलोत ने उन्हें निकम्मा गद्दार तक कह दिया था। वहीं पायलट ने अपनी ही गहलोत सरकार के खिलाफ अनशन कर दिया था। दोनों के बीच ये खटपट लगभग चार सालों से जारी है, लेकिन अब गहलोत कह रहे हैं कि मीडिया उनका झगड़ा करवा रही है और मीडिया को ऐसा नहीं करना चाहिए। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। हमारा मिशन बिल्कुल स्पष्ट, भाजपा को सत्ता से हटाना है। सीएम नीतीश से मुलाकात कर बोली ममता बनर्जी। विपक्षी एकता को लेकर पश्चिम बंगाल पहुंचे बिहार के सीएम नीतीश कुमार ने मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से मुलाकात की। नीतीश कुमार के साथ उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव और कैबिनेट सहयोगी संजय झा भी मौजूद थे। इन सभी नेताओं के बीच 2024 के लोकसभा चुनाव में विपक्षी एकता को सशक्त करने को लेकर बातचीत हुई। बैठक में तय किया गया कि सभी दल मिलकर लोकसभा चुनाव 2024 में भाजपा के खिलाफ लड़ेंगे। इसके साथ ही विपक्ष की अगली बैठक बिहार में होगी, जिसमें सभी दलों के नेता साथ बैठकर आगे की रणनीति निर्धारित करेंगे। इस मुलाकात के बाद संयुक्त प्रेस वार्ता का आयोजन भी किया गया। इसमें सीएम नीतीश कुमार ने सबसे पहले मीडिया को संबोधित किया। नीतीश ने कहा कि ममता बनर्जी से बहुत अच्छे माहौल में बात हुई है, बातचीत बेहद सकारात्मक रही, हम सब लोग साथ आने के लिए तैयार हैं। इस दौरान नीतीश कुमार ने केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि हम सब लोग मिल जाएंगे तो उनको सत्ता से हटा देंगे। उन लोगों को देश के विकास के से कुछ वास्ता नहीं है। इसके साथ ही सीएम नीतीश ने बंगाल में ममता बनर्जी के विकास कार्यों की जमकर तारीफ की। वहीं प्रेस वार्ता में सीएम ममता बनर्जी ने कहा कि हमारा मिशन स्पष्ट है कि भाजपा को सत्ता से हटाना है, इसके लिए सभी दल मिलकर 2024 में भाजपा के खिलाफ लड़ेंगे। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV apps download करें। इंस्टा लिंक, ट्विटर, हाई कुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं। W W W dot M N S News TV dot com पर। फिलहाल वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम खबरें। बने रहिए MNS NEWS पर। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.